राणावत डाइट में आपका स्वागत है। जय श्री रामाकृष्ण। आज आपको बता रहा हूँ दुर्बल पाचन शक्ति को मजबूत कैसे करें। काफ़ी लोग ऐसे हैं जिनको खाया पिया अंग नहीं लगता है और इधर उधर अच्छे टॉनिक ढूंढते हैं, टॉनिक खाते हैं, पर उन्हें वो बल नहीं मिलता है जिसकी उन्हें अपेक्षा है। खा लेते हैं पर हजम नहीं होता है क्योंकि पाचन शक्ति दुर्बल है। और इस दुर्बल पाचन शक्ति को मजबूत कैसे किया जाए, इसके लिए मैं आज आपको घरेलू उपचार बता रहा हूँ जो आप आसानी से अपने घर में कर सकते हैं और आपको कोई शक्तिवर्धक टॉनिक खाने की ज़रूरत नहीं होगी। ये सब जानने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें। मैं Dr. Raghunath Singh Ranawat, साइकोलॉजिस्ट और डाइटिशियन, आज आपको बता रहा हूँ दुर्बल पाचन शक्ति को मजबूत कैसे करना है। तो आप जो खाएंगे वो सारा पच जाए, उसके लिए आपको मैं कुछ देसी घरेलू चिकित्सा में दवाएं बता रहा हूँ, आप नोट कर लीजिए, जिसमें सौंठ, पिपली, चव्य, चित्रकमूल की छाल, मुलटी, पिपला मूल, ये सभी 50-50 ग्राम, और इसमें काली जो दाख आती है वो 300 ग्राम लेनी है। काली दाख है उसके अंदर बीज होंगे, बीज को निकाल कर सारे जितने द्रव्य बताए गए हैं आपको वो हमाम दस्ते में उसको आपको कूटना है। तो हमाम दस्ते में उसको कूट के फिर आराम से आप उसकी गोलियां बना लेंगे। गोली की मात्रा है, आप ये मान लीजिए कि उसमें बेर जो होता है, छोटे से बेर जो आते हैं लाल लाल रंग के, उसके आकार की आप गोली बना लेवें। जो एक गोली सुबह शाम आप भोजन के बाद में चूसेंगे तो पाचन शक्ति की दुर्बलता खत्म हो जाएगी और आपके जो भोजन में षड्रस है वो आपको मिलना प्रारंभ हो जाएगा। और जब आपको ये खाया पिया हुआ जो षड्रस है वो प्राप्ति होगी तो आप में अच्छा बल महसूस करेंगे और आप अच्छा स्वास्थ्य महसूस करने से, बलवर्धक होने से आप में उत्साह और उमंग निरंतर बनी रहेगी। कोई दिक्कत हो तो आप टिप्पणी कीजिए, सार्थक टिप्पणी का जवाब जरूर दिया जाएगा। मिलते हैं नए अपडेट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।